हенल व्हेले अब कर देखि वह का में स्टार्ड कर रहा है इक्विलेब्री मीडिया मोज इस्टारट पूपट के इफूरों के सथी थी और पूरस इई तो आप देखिए हम लोगों ने पहले भी एस्टैटिक्स में काफी कुछ पढ़ रखा है मैं उसको पड़ा सापको रिभाइस करवा देता हूं और उसके बाद जो हम लोगों को इस सेमेश्टर में पढ़ना है उस से बसको मैं करूंगा तो सबसे पहले यह देखिए कि अगर सब्सक्राइब को इक्विलिब्रियम में इस्टैटिक रहने के लिए जो भी कंडिशन होगा उसे जो रिलेटेड जो भी हमारे इसूस होंगे हम उनको पढ़ने वाले हैं तो अब देखिए यहां पर इसे सपोस्ट कि हमारे पास में कोई रिजिड बॉडी है ठीक है जो मैं इस तरह कोई पॉइंट आपका एटू है कहीं पर कोई पॉइंट आपका एठीक है और यहां पर जन्रों पॉइंट मैं लेकर रखाओं ए आर तो ए आर मेरा कोई इस पर उड़ी कोई रिसके स्प्रोण के जिए जो पॉर्स हो रहा है वह रख टीक है अब देखिए यह जो फॉर्स मारा इफ आर है पहले हम इसका पॉजिशन ले ले लेते हैं पॉइंट ये आर का सपोस करते हैं जो ओर इसको ऐसे लीक सकता हूं उपर में एफ आर और नीचे में माइनस ऐसा करने से क्या होगा कि यह दोनों आपस में जो है बैलेंस हो जाएंगे तो फिर नेट फॉर्स और जिन पर कुछ बचेगा नहीं तो मैं जो है इसके फार के कर्रस्पोंडिंग में एफ आर और माइनस फार रहां पर लिख सकता हूं ठीक है इसे को फरक नहीं पड़ लोग आएगा जब हम लोग इन दोनों फोर्स को देखेंगे यह एक और इस एफ आर को पाएंगे यह दोनों क्या है एंटी पैरलल फॉर्स है यह दोनों का मैंगनिटूट सेम है इफ आर एफ आर इफ आर ठीक है लेकिन दोनों आपोसीट डारेक्शन में तो इस तरह है जो क्या सबसक्राइब क्या बनाता है जिस लुक्त करते हैं यह जो एक हमका सकते हैं कि वो क्या है वो एक फोर्स एफार के ठीक है जो पे अपलाई हो रहा है देख रहे हैं और क्या है एक कपल के इक वालेंट है जिसका मुमेंट क्या होगा तो मुमेंट आपको बदाया था क्या होता है तो आपको याद होता है मुमेंट आफ कपल हम इस तरह किसे लेते हैं जो एक कि पाइलल फिर्टू एक उसमें कि एक लेते हैं और जो परपंडिग्लाज्ट इस्टेंस है यहां पर फार्मुला क्या हो जाएगा सब लोगोंने पहले पढ़ा हुआ है तो यहां पे जो कुछ रिजल्ट वेगर रहा है वह मैं लिख देता हूं कि जैसे सबसे पहले है नमबर नमबर वन क्या होगा ठीक है कोई भी फोर्स आपका जैसे यहां पर मैंने लिखा है पोर्स एफ आर ठीक है यह आपका एक्ट होता है एक्टिंग एट पॉइंट ए आर जो मेरा पॉइंट ए आर पे अप्लाई हो रहा है ठीक है आफ रिजिट बोडी आफ ए आपको दे रहा है ठीक है एड़ और जिन पर आपको एक एकट इस तरफ आप जो देखने है डाया रहा है तुगेदर विठ तूगेदर विद एक कपल ऑफ मुमेंट एक कपल ऑफ मुमेंट ओके ए आर क्रॉस एफार पहले यह रिजल्ट आपको याद रखना है क्या मैंने बताया कि कोई भी फोर्स एफार जो होता है कोई भी सिंगल फोर्स जो एपार है ठीक है जो यहां पे एर पे अप्लाई हो रहा जो उसके सेब डारेक्शन में ऊपर की तरफ लगा हुआ है एक को ठीक है और दूसरा एक कपल देगा जो अपोजिट डारेक्शन में फोर्स है यह और यह मिल करके ठीक है तो इसका मुमेंट होता है क्या ए आर फार ठीक है पहले आपको यह अच्छे से समझ देना है इसी त ठीक है एक्टिंग एट डॉट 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 ऑफ बोडी जिसका पोजिशन वेक्टर आप एवन एटू ले सकते हैं स्मॉल में तो वो क्या होगा वो एक्विवालेंट होगा एक फोर्स का जो ऑरिजिन का अप्लाई होगा ठीक है जो भी पॉइंट आप टॉटल है उसको एक सिंगल फोर्स में हमें लोग करते हैं याद रखेगा तो जो भी आप इस पॉइंट चूज करें उसक्ते वह वह उपका आरबिट्रेरी फोर्स है फ्योंट होता है एक फोर्स एपार के जो और यिन उसका है प्लोंग में को आफ था क्या है उस आर्बिट्रिरी पोजीशन का पोजीशन वेक्टर ठीक है याद रखिएगा हाँ यह एक रिजर्ट तो सेकंड रिखने वाला हूं यह कि अगर डिफरेंट फोर्स अप्लाई होता है तो आप उसका रिजल्टेंट क्या निकालते हैं ठीक है रिजल्टेंट हमार जो निकलता है वो क्या निकलता है रिजल्टेंट ऑफ इस सिंगल फोर्स इंगल फोर्स ठीक है इस तरीके से अगर अप्लाई हो रहा है तो उसका रिजल्टेंट कैसे मों लिखते हैं यह जिनल लिखा जाता है आर इस इकल टू ऐसे ठीक है इसको आप सिग्मा के फॉर्म में लिखेंगे तो ऐसे भी सेटेंगे ठीक है और इस इकल्ट टू एन और फ यह हो गया अब यहां पर यह देखिए कि यहां पर पढ़ रहें तो यह आपको इसको बाढ़ सकते हैं इसकेस में इसको जो रिजल्टेंट आ जाएगा जाएगा जो मेंगनिचूड आ जाएगा ठीक है क्या लिखेंगे जो मेरा जी वेक्टर होगा वो क्या होगा इस दी क्या होगा जाएगा जी जो होगा हमारा वो क्या होगा वो इस तरह से जैसे यार प्रोस फार लिखा गया थीक है फिर एटू के लिए एटू क्रॉस फ्टू हो जाएगा प्लस इसी को हम लोग सकते हैं कैसे करके ए इन क्रॉस एफ इस तो इसलिए जो आपका जो जी आएगा ठीक है जो उसका आप स्वाटना ऐसे भी लिख सकते हैं क्या सिग्मा और फ्रॉम वर्न टू इन के आर क्रॉस के फार है जो आप पहले भी पहले से भी आप जानते हैं बट एक पर आप रिवाइस कर लिए ताके जो यहां पर यहां पर हम लोगों का कंटेंट को देखना है ठीक है वह हम लोगों को कोई दिक्कत ना उसको देख अधाएं के हम लोग यह देखने देखने हैं जब रिजरटेंट शुक्त निकालते हैं न है ना जो रिजरेटेंट इसको सिंगल टूर्स भी कहते हैं ठीक है इसके बाद देखिए हम लोग यहां पर जो एक रिजल्ट भी ले करके आएंगे जिसमें हम लोग यह देखेंगे कि कोई भी रिजिट बॉड़ी है तो उस बीजिट बॉड़ी में जो सिस्टम और फोर्स है इसको हम लोग एक सिंगल फोर्स और एक सिंगल कपल में जह आ जो है कर सकते हैं तो यह तो रिजल्ट मैंने पहले गए आपको बताया हुआ है तो सिस्टम पीख देता हूँ में प। यह बन जाएगा कि हम लोग जो भी system of forces given है उसको एक सिंगल फोर्स में ठीक है में हम लोग कर सकते हैं ठीक है क्या लिखेंगे कि गिवेड सिस्टम ऑफ फोर्सेज सिस्टम ऑफ फोर्सेज आपका जैसे एक वन वेक्टर है ठीक है एक्टिंग इसे तरीके सब्सक्राइब किया हुआ है तो उसको में क्या कर सकते हैं तो एट सिंगल पोर्स कर सकते हैं सिंगल पोल में कर सकते हैं ये सिंगल सिंगल कपल्स क्या कवा तो तो जो भी पहलों तिर्ग फोर्स दिया हुए है उसको हम एक सिंगल प्लस में बट में लाप आएंगे एक सिंगल कपल में ला पाएंगे जी वेक्टर ठीक है जहां मैंने सिग्मा और इपल टू वान टू इन जैसा भी मैंने दिखाया था ए आर क्रॉस एपार तो यह बात भी आपको ध्यान रखना है अब देखिए चौथी बात यह है कि यह जो आर है ठीक है और यह जो जी है इसका डारेक्शन क्या है अलग-अलग होता है ना यह से माल लिए किसी यह बेस पोइंट कर श्यक्त में आर को लेए और जी आर और जी दोंडों क्या हो सकता है तो विपट रैस्पेक्ट टू है तो डिस्टिंक्ट बेस्टोफ इसे इस प्वूइंट्स थिक्षा भेस्टोफ है तुछ ब़िस्टोफ में यह आपके डिक्वेंट करता है लेकिन अगर आप अलग-अलग भेसपोइंट लेंगे तो जो आरा रहोगा और जी को अच्वा क्या होगा अलग-अलग अलग ृ घटि कुछ भी हो सकता है। विभ्रब्सक्तों बेस्तिंक बिस्तिंग पिंस्तिंग बस थीड है। जरेली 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 दैरिक्शि Number अव uh औ ग है आधिस टिक है तो आधि कुछ भी हो सकता है हो सकता है डिस्टिंग बेस्ट के साथ ठीक है लेकिन हम लोगों को कुछ ऐसा भी बेस्ट पॉइंट मिलेगा जिसमें आर का डारेक्शन और जी का डारेक्शन इसा कर सकते हैं यह इंपोर्टेंट है बट कि वी है विए सम बेस्पॉइंट ठीक है लेकिन मेरे पास कुछ ऐसा भी बेस्पॉइंट होगा ओके बोडी में जिससे क्या होगाँ इसम बेस्पॉइंट है थीक है विट रेस्पेक्ट टू बिट रिस्पेक्ट टॉ धाट आर्विट्टर अगग जीश्टरव इसफिर इसिंगल को है और सिंगल कपल जो हमको मिल रहा है आर और जी ठीक है कि क्या हो जाएगा यह हो जाएगा आपका विकम पैरलल कहिए या कहिए इन सेम डारेक्शन और इन सेम डारेक्शन तो हम लोग को यह ढूंदना पड़ेगा ठीक है अगर आप धूंदेंगे तो आप बिल्कुल पाएंगे कि आपको कुछ ऐसा इप deposit करता है यह जी सब्सक्राइब अगर बेस बनाया जाय तो मैं पहते है आपका फैरल्लिवर गञाएगा ठीक है बोडी में तो यह एक special property कहलाएगा ठीक है क्या कहला है इसको हम लोग कहेंगे range कहलाता है अगर यह दोनों एक ही direction में होता है और इसी के लोकस को ठीक है जो बेस्ट पॉइंट से इसी के लोकस को क्या बोलते हैं हम लोग आक्सिस बोलते हैं अब जो सिलेबस है रेंज का सेंट्रल एक्सिस का तो यह हम देखने जा रहे हैं कि रिंज क्या होता है पिछ क्या बोलेंगे पिछ इसको बोलेंगे ठीक है तो यहां से आपके लिए अब इंपोर्टेंट बातें शुरू हो रही है यह पहले भी डिसकस कर चुके है बट हम लोगा वन यहां से ठीक है डिटेल में डिफिनिशन वगरा को डिसकस करेंगे ठीक है तो आई हम लोग डिसकस करते हैं ठीक है अचि पहले हमारा रेंज क्या होता है ठीक है ओके देखते हैं यहां से हमलोग पाटिस रेंज अ देखिए रेंज के देखने में लिखा हुगा है एक कॉंबिनेशन ओफ SINGLE FOURCE सिंगलफ size Cookie एक कॉमिनेसं आप सिंगलफ और अग医ारी कपल दी याप बताया का से फिक है अगर इसका लाइन उफ एक्षिन जिस तरफ ये apply है इसका line of action और इसका axis of couple, ठीक है, जिसके about में ये apply हो रहा है, अगर ये दोनों direction अगर आपका same हो गया, ठीक है, तो फिर ये जो combination है, ये क्या कहला आता है, एक range कहला आएगा, ठीक है, that is क्या, that is इस तरह से बना लेंगे हम लोग गुरूप चुकि अब यह से बात है कि दोनों का डारेक्शन सेम है तो अब जो क्तुकि अब क्तुकि आवल इसका मतलब है शी हूसाइज में काम कर रहा है यहां पर मेरा काम कर रहा है तो इसलिए जो लाइन ऑफ एक्षन जो हम लोग का डारेक्शन बनेगा अगर हम लेना चाहेंगे तो क्या बनेगा ठीक है जब हम लोग का क्या लेंगे उसे कॉमन लाइन को हम लोग क्या लेंगे उसाइफ चैक लिए बढ़ते हूं इंटन्सीटि ओफ प्रेंच इन के आपके लिए इंपोर्टेंट याद रखिए का डेक्जन एक्जाम में आता है कि पीच ऑफ रेंज पीच क्या होता है कि पीच क्या है कि आये सिंस इन केस ऑफ रेंज रेंज में क्या है आर इस पैरलेल टूजी आर हमारा जाता है ठीक है तो पता है आप पहले पढ़ चुके हैं कि अगर दो हेक्टर ए और बी आपस में पैरलेल है तो क्या रिलेशन होता है कोई एक स्कारल ले लेते हैं कोई भी एक स्कारल लगा लेते हैं तो इसको ऐसे राइट कर सकते हैं ठीक है यहां पहले रिज़ल लगेगा तो कि आर ऑजी आपका पैरलल है पॉइच्छ इस पीको अपनों क्या बोलेंगे पीच ओफ रिंच बोलेंगे तिक है तो सिंपल सिंपल डेपिनिशन है इसको आप याद कर दीजिए खिर रहें ठीक है आगे चलते हैं फिर देखेंगे नेक्ट है हमारा सेंटरल एक्सिस या तो कॉइंट पॉइंट रसेंट एक्सिस ठीक है क्या होता है यह देखिए सेंटरल एक्सिस इस इस ट्रेट लाइन एक श्ट्रेट लाइन है ठीक है विच इस दी लोकस ऑफ पॉइंट्स रिगार्डिंग विच सिस्टम ऑफ फोर्सेज रेड्यूज तुए रेंज ठीक है मैंने आपको बताया कि जो बेस पॉइंट है जिसके रेस्पेक्ट में और और जी पैरलल हो जा रहा है तो उन बेस पॉइंट्स के लोकस को क्या करेंगे हम लोग सेंटरल एक्सिस करेंगे ठीक है तो यहां पर व सिस्टम फोर्सेज रेडियो सिस्टुए रेंज रेंज का मतलब क्या कि जहां पर आर और जी आपका क्या हो जा रहा है एक ही डिरेक्शन में आ जा रहा है ठीक है इसके बाद उसको मैं निक्ट वीडियो में आको साब कंटिनीव करता हूं ठीक है थैंक्यू फर वाचिन